अभी 1 जून से लेकर 10 जून के बीच तक, यानी कि कल तक, मैं जो है cbse class 12 accountancy के इवैल्यूएशन वर्क में शामिल रहा। तो आज मैं अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि उस इवैल्यूएशन प्रोसेस में मैंने क्या सीखा, मैंने क्या देखा। इवैल्यूएशन का मतलब कॉपी करेक्शन का मतलब कॉपी चेक कर रहा था मैं बोर्ड की कॉपी क्लास accountancy क्लास 12 के accountancy की, और उसमें काफ़ी कुछ मुझे नया देखने को मिला, बहुत कुछ सीखने को मिला। सीखने को ये मिला क्योंकि accountancy के इवैल्यूएशन प्रोसेस में अकेला नहीं था, पूरे उधम सिंह नगर, US नगर, उत्तराखंड का एक बड़ा जिला है, इस उधम सिंह नगर के सारे बड़े स्कूलों के अकाउंट टीचर वहां पर आए हुए थे। 4 ग्रुप बनाया गया था, सॉरी 5 ग्रुप बनाए गए थे, पांचों के HE थे। HE का मतलब हेड एग्जामिनर, हेड इवैल्यूएटर, जो कि सबसे मेन होता, उसके अंडर में हम लोग काम कर रहे थे। हमारा जो ग्रुप था, हमारे HE थे mister Kamal Ahuja, Himalayan Progressive School Kichcha के, जिनके पास 20 इयर्स का टीचिंग एक्सपीरियंस था। उनके अंडर में हमें काम करना था, उनके अंडर में हमें कॉपी करेक्शन करना था। हमारे ग्रुप में टोटल 15 मेंबर थे जिनको ये काम, इसका मतलब हमें 15 टीचर, मुझे अपने साथ 14 टीचरों के साथ काम करना था और उन 14 टीचरों का एक्सपीरियंस मुझे मिलना था। इसलिए ये इवैल्यूएशन केवल एक कॉपी करेक्शन का ही नहीं, एक एक्सपीरियंस गेन करने का भी रहा। मुझे बहुत कुछ नया सीखने को मिला और क्या क्या मैंने सीखा वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, क्योंकि आने वाले जो क्लास 12 बोर्ड स्टूडेंट है उनके लिए भी शायद मेरा ये एक्सपीरियंस जो मैं आज आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, केवल मैं अपना एक्सपीरियंस नहीं, मैंने अपने साथ यहाँ पर 3 से 4 लोगों का मैंने इंटरव्यू भी किया है, उनका एक्सपीरियंस भी मैंने रिकॉर्ड किया है, जो मैं आपके साथ इस वीडियो में अटैच कर रहा हूं ताकि आप भी उनके एक्सपीरियंस को से कुछ सीख सकें। जिसमें मैंने सबसे पहले जो है सेंट पीटर्स kichcha के मिस्टर मनीष थापा जी का वो एक्सपीरियंस रिकॉर्ड किया है। मनीष थापा जी जिनका टीचिंग एक्सपीरियंस 27 इयर्स का रहा। उसके बाद Jaycees Public School जिनके पास 40 इयर्स का टीचिंग एक्सपीरियंस रहा और पूरे उधम सिंह नगर के मैं कहूँ सबसे ज़्यादा एक्सपीरियंस टीचर पर, जो कि एक ही स्कूल में पिछले 23 ईयर्स से जेपीएस का नाम आपने सुना ही होगा, Jaycees Public School में एज ए PGT accounts काम कर रहे हैं। RAN Public School जो टॉप स्कूल में गिना जाता है Rudrapur में, उधम सिंह नगर में, वहाँ की accountancy teacher Mrs Neetu Mittal ji का मैंने रिकॉर्ड किया है। तो इन तीनों की एक्सपीरियंस जो मेरे लिए भी बहुत ज़्यादा जो है फ़ायदा इम्पोर्टेंट रहा, साथ ही साथ मेरे ख्याल से आपके लिए भी होगा। तो उनके क्या एक्सपीरियंस रहे, उन्होंने क्या जो आपके लिए मैसेज दिया वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। बस वीडियो के साथ बने रहिए इसी तरह लास्ट तक। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि हमारे पास जो कॉपी करेक्शन के लिए आता वो उधम सिंह नगर के सारे नोट लगभग लगभग पूरे ग्रुप को ऐसे मान के चलिए 4800 कॉपियाँ आई थी पर चेक होने के लिए। हमारे ग्रुप को 1800 कॉपियाँ मिली चेक करने के लिए। और हमारे पास 9 इवैल्यूएटर थे, 3 AHE थे, एक कोऑर्डिनेटर और मैं था AHE coordinator.
तो कॉपी जब चेक की, हमने देखा कुछ माइनस सी मिस्टेक्स आई जो स्टूडेंट्स ने बहुत किया, क्योंकि कोविड-19 का इफेक्ट रहा। सबसे बड़ी बात यहाँ पर इस साल ये रहा कि मैक्सिमम ईयर में, फिर लास्ट ईयर में जब कॉपी चेक करते थे हम लोग, तो मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट थे वो एवरेज आते थे। एवरेज का मतलब पहले 80 मार्क्स का कॉपी चेकिंग होता था, 80 मार्क्स में से सबसे ज़्यादा एक्वायरिंग कौन से होते 30 से लेके 50 के बीच में मार्क्स अचीव करने। इस बार का पेपर हुआ 40 मार्क्स का, तो जो एवरेज स्टूडेंट थे उनकी 15 से लेके 30 के बीच में जो होना था, उनका जो एवरेज है, जो परसेंटेज है, वो कम हो गया। टॉप होल्डर्स थे जो जिनका पहले 70 से ज़्यादा नंबर आते थे वो 10% हुआ करते थे, ठीक है ना, फेलियर कम थे, एवरेज मार्क्स है। लेकिन इस साल क्या हुआ, या तो बच्चे फेल हो गए, इसका मतलब या तो बच्चे ने 14 मार्क्स से कम एक्योर किया, या फिर बच्चों ने 30 से ज़्यादा स्कोर किया। 40 अपॉन 40, 40 में से 40 एक्योर करने वाले थे, बहुत सारे स्टूडेंट रहे, बहुत अच्छा गया। लेकिन बुरा तब बहुत, जितना उन्हें 40 से 40 एक्योर करने वाले थे उसके ही बराबर बराबर लगभग लगभग कुछ बच्चों ने जीरो भी किया, कुछ नहीं किया है, 1 मार्क्स, 2 मार्क्स, 3 मार्क्स। तो कहने का मतलब है सबसे बड़ी चीज तो इस साल मैं आपके पास बता रहा हूं, cbse ने क्या किया है, step to step marking scheme शुरू किया है। मतलब एक क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको पूरे आंसर लिखने के मार्क्स नहीं, उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के स्टेप टू स्टेप, आपने अगर एक क्वेश्चन में आपको 5 स्टेप पूरा करना है, 5 मार्क्स का है, एक स्टेप करने का आपको 1 नंबर मिलना है। जैसे एक क्वेश्चन था 11 नंबर का कॉम्पिटिटिव स्टेटमेंट, 3 नंबर का था ये, 3 नंबर में आपको उसमें लगभग लगभग 4 से 5 स्टेप करने थे। अगर 6 स्टेप करने थे, हर एक स्टेप का हाफ हाफ मार्क्स का था। अगर आपने एक भी पॉइंट लिख दिया है, सही लिखा है, उसके मार्क्स आपको मिलने, इसका मतलब यहाँ पर 0 मिलना बहुत ही ज़्यादा रेयर हो गया। बट उसके बावजूद कुछ स्टूडेंट ने पढ़ाई ही नहीं किया। अब क्यों पढ़ाई नहीं किया, उन्होंने क्यों लिखा नहीं, कॉपी ब्लैंक छोड़ के आया, क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं किया, क्यों नहीं किया ये वो लोग जाने। लेकिन अच्छा ये रहा कि बहुत सारे स्टूडेंट्स ने 40 आउट ऑफ 40 एक्वायर किया है, स्टेप टू स्टेप शुरू किया है। कुछ स्टूडेंट ऐसे थे लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12 फिर 11 सॉल्व करते करते कुछ स्टूडेंट ने 1 से लेकर पूरा 12 तक सॉल्व, सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट किए, उनको मार्क्स मिल गए। देखिए सबसे पहली बात तो ये है, अगर आप इस साल 22-23 ईयर्स के स्टूडेंट हैं और आपको किस तरह से सॉल्व करना है ये सीखना है, तो लगातार मैं तो बताता ही रहूंगा, फिर भी ध्यान में ये रखना है जो कुछ भी आता है एग्जाम में कभी कोई छोड़ना नहीं होता है, जितना आता है उतना कर दीजिए। तो है मेरी बात। अब हम बात करते हैं हमारे एक्सपीरियंस टीचर, उनका क्या एक्सपीरियंस रहा, आप उनका क्या मैसेज है आपके लिए। तो वन बाई वन हम सबसे पहले हम बात करेंगे mister Manish Thapa sir. Guys हमारे साथ है मिस्टर मनीष थापा सर, Saint Peters senior secondary school Kichcha से। 20 इयर्स के एक्सपीरियंस इनको, और ये अपने फील्ड में बहुत ज़्यादा माहिर है। जैसे कि हमने पहले ही बताया आपको कि accountancy के इवैल्यूएशन चल रहा है और ये हमारे AHE रहे हैं, हमारा जो ग्रुप है इस ग्रुप के AHE है, और इससे अभी काफ़ी कुछ सीखने को मिला। तो मैंने सोचा चाहिए आपके भी भलाई के लिए कि इनका एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर किया जाए, इसलिए मैंने इनको 2 मिनट का इंटरव्यू के लिए बुला रखा है। Thank you sir, आप हमारे साथ जुड़े हैं। तो कुछ क्वेश्चन है आपके सर, मैं आप जानना चाहूँगा और आप अपने एक्सपीरियंस बच्चों के साथ जरूर शेयर कीजिए, ठीक है सर। मैंने जानना चाहूँगा सर, आपका 20 इयर्स का एक्सपीरियंस है, यानी कि मोस्ट एक्सपीरियंस टीचर है, और मैं तो केवल 6 साल के एक्सपीरियंस वाला पर ठहरा। तो मैं जानना चाहूँगा कि पिछले 20 सालों के एक्सपीरियंस से आप बच्चों के लिए क्या बेस्ट मैसेज देना चाहते हैं जो उनकी फ्यूचर के लिए यूज़ हो सके, ये आने वाले जो कमिंग हमारे स्टूडेंट्स है कि नेक्स्ट ईयर जो 2022-23 बैच में बैठने वाले हैं, उनको आप क्या खास मैसेज देना चाहते हैं?
Thank you, Nakul, that you have called me for this short feedback, or you can say interview, or sharing experience with our students as well as anybody who is related to the education community. तो जैसा कि आपने कहा कि इतना एक्सपीरियंस है, एक्सपीरियंस से जो कुछ भी सीखा है उसमें मैंने ये जाना है और ये बच्चों को बताना चाहूँगा कि जब भी आप कोई भी काम करें, दिल से करें, मन लगा के करें। If you are not into what you are doing, you will never get what you want. मेरा ये मानना है। बहुत सारे बच्चे हैं, बहुत सारे पेरेंट्स हैं और बहुत सारे लोग हैं जो बहुत लाइटली लेते हैं इस स्ट्रीम को और वो आधे अधूरे मन से इसकी पढ़ाई करते हैं और जो देना चाहते हैं वो भी पूरी तरीके से उसको उसमें अपने आप को इन्वॉल्व नहीं कर पाते। यही एक बहुत बड़ा कारण है लाइटली लेना और हर चीज़ को बहुत आसान समझना, हर चीज़ में हो जाएगा, चलता है वाला एटीट्यूड रखना। This is the most common drawback, most common thing which I find in many of the students as well as some of the teachers also. They take it very lightly. It is not light. Accountancy is not light.
Yes sir, yes sir, बिल्कुल सर। दूसरा क्वेश्चन मेरा ये है कि आप एवोल्यूशन कर रहे हैं, हम लोग मिलकर कर रहे हैं, यहाँ पर एवोल्यूशन करते बहुत सारी चीज़ें हमें मिल रही हैं। हमने ये देखा कि जो लास्ट ईयर या उससे पहले जब एवोल्यूशन करते थे एवरेज स्टूडेंट मोस्ट आते थे। अब हमने देखा या तो स्टूडेंट +30 है या तो स्टूडेंट बिलो 10 है। इसका क्या रीज़न है, क्या इफेक्ट आप जानते हैं कि ऐसा रिजल्ट आने का इफेक्ट क्या हो गया कि या तो बहुत अच्छे बच्चे आ रहे हैं या तो उनका रिजल्ट बहुत ही खराब हो रहा है, जो एवरेज स्टूडेंट है वो हमारे कम हो रहे हैं।
बिल्कुल आपने मेरी बात को आगे बढ़ाया। जैसे कि मैंने कहा कि बच्चों में <clears throat> ये जो फीलिंग है कि ये बहुत लाइट सब्जेक्ट स्ट्रीम है, लाइट स्ट्रीम है, और हम इसमें उन्हीं बच्चों को पाते हैं जो या तो बहुत ही अपने मतलब मन से नहीं आए इस फील्ड में, तो वो इसलिए जो है बहुत कम मार्क्स ला रहे हैं और उनका परसेंटेज जो है बहुत कम है, या फिर कुछ वो बच्चे होते हैं जो बहुत ज़्यादा मेहनत करना चाहते हैं, बहुत ज़्यादा अपने आप को जो है आगे बढ़ाना चाहते हैं। वो बच्चे जो है आपने देखा कि ये 30 अबव और 35 अबव ला रहे हैं। बीच में जो ये कम हो गया है वो इंटरेस्ट की वजह से कम है, और बच्चे जो बीच में पेंडेमिक की वजह से सारी की सारी चीज़ें इफेक्ट हुई हैं, ये बहुत बड़ा रीज़न है।
यस सर, यस सर, ये बहुत बड़ा रीज़न है पेंडेमिक का।
हम ये नहीं कह सकते कि बच्चे जो है पढ़ाई से मुंह मोड़ रहे हैं, इसमें किसी का भी किसी भी तरह से कोई हम ये किसी को ब्लेम नहीं कर सकते। It was a common pandemic for all. इतनी ज़्यादा महामारी और इतना ज़्यादा प्रकोप रहा तो बच्चे भी उससे प्रभावित हुए हैं।
सर एक क्वेश्चन मेरा और है, जो मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन पूछना बहुत जरूरी है, क्योंकि इस साल 2022-23 का जो बैच है सर, ये वो बैच है जिन्होंने क्लास 10 का बोर्ड एग्जाम अटेम्प्ट नहीं किया है। इसका मतलब मैं ये कह सकता हूँ वो सीधे फ्री पास होके आप क्लास 12 के पेपर बैठने जा रहे हैं। आपको क्या लगता है कि उनको किस तरह से अपने आप को प्रिपेयर करना चाहिए, ये एज ए टीचर हमें किस तरह से उनको तैयार करवाना चाहिए ताकि बोर्ड का एग्जाम रिजल्ट, क्योंकि cbse चाहती है कि रिजल्ट अच्छा हो, लेकिन एज ए टीचर मैं चाहता हूँ रिजल्ट नहीं, एक अच्छा सिटीजन, एक अच्छा नागरिक, एक अच्छा स्टूडेंट हमें मिले, वो किस तरह से हो सकता है सर?
बिल्कुल हमें निराश नहीं होना है। ये बच्चे जो हैं, हम अगर पहले से इनको ये लगेगा कि हमसे कोई भी एक्सपेक्टेशंस नहीं है, हमसे कोई भी होप नहीं है टीचर्स को, मैनेजमेंट को, तो ये शायद और ज़्यादा डीमोटिवेट होंगे। मेरा ये मानना है और मेरा ये विश्वास है कि ये बच्चे बहुत अच्छा करेंगे।
Yes sir, sir.
हम इनको जो है और हमें इनके साथ और ज़्यादा मेहनत करनी है और हमें निराश नहीं होना है और हमें इनको इस बैच से ऐसा रिजल्ट दिलवाना है कि बच्चों को भी और ज़्यादा मोटिवेशन मिले, आने वाली पीढ़ी को भी, और इन बच्चों को भी आगे जब ये 12th के बाद आगे जाएंगे तो इनको और ज़्यादा वो मिले कि देखिए हमने ऐसे हालातों में भी because of our teachers, because of our well wishers अच्छा किया। हमें बिल्कुल निराश नहीं होना है। मेरी पूरी उम्मीद है कि ये बहुत अच्छा करेंगे और हम सब बहुत मेहनत करेंगे।
सर एक क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन मेरा आपसे है कि cbse ने जो सबसे ज़्यादा मैक्सिमम जो है स्कोरिंग जो चैप्टर्स थे NPO, not for profit organisation और sir comparative and common size statement, ये हटा दिया है कोर्स से। आपको क्या लगता है इससे क्या हमारा रिजल्ट इफेक्ट होने वाला है या फिर उसके ऑप्शन में हमें कुछ और बेटर प्रिपेयर करना चाहिए?
नहीं, मुझे नहीं लगता। देखिए cbse भी जो कुछ करती है बहुत सोच समझ के करती है, और अभी इस दौरान उसने अगर ये डिसीजन लिया है तो सिर्फ इसीलिए लिया है कि बहुत ज़्यादा लेट हो चुका है। सिलेबस कम करने के पीछे उनकी सिर्फ यही मंशा है कि बच्चों को जो है कम समय में ज़्यादा परेशानी, ज़्यादा सिलेबस को जो है वो ना करना पड़े, प्रिपेयर ना करना पड़े। हो सकता है कि अगले साल वो फिर से इसको इनकलकेट कर उसमें ले ले और फिर जो है हम दोबारा से इसको जो है वो करेंगे। आप नॉलेज के लिए बच्चों को कुछ भी कभी भी कहीं भी पढ़ा सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि जो सिलेबस में हो वही पढ़ाया जाए, आप उनको अलग से भी पढ़ा सकते हैं, क्योंकि आगे आने वाले उसमें मुझे उम्मीद है कि इसको दोबारा से लिया जाएगा।
सर लास्ट क्वेश्चन मेरा आपसे है, आपसे काफ़ी कुछ सीखने को मिला, स्टूडेंट को सीखने को मिला, मुझे भी, लेकिन एक क्वेश्चन और है कि आफ्टर 12th बहुत सारे स्टूडेंट कॉमर्स इसलिए ज्वाइन कर लेते हैं क्योंकि उनको साइंस नहीं लेना होता है, यानी कि बेमन से ही सही कॉमर्स ज्वाइन कर लेते हैं। लेकिन मैं ये जानना चाहूँगा आपके हिसाब से कॉमर्स में बेस्ट कैरियर ऑप्शन क्या हो सकता है और उन्हें कॉमर्स क्यों चूज करनी चाहिए और क्यों नहीं करनी चाहिए, इसमें आपकी क्या राय है?
नहीं, इसमें तो आपको हर जगह जो है मिली जुली राय मिलेगी। मेरा ये मानना है, जो मैंने सबसे पहले बात कही थी, कोई भी कैरियर ऑप्शन बुरा नहीं है, कोई भी कैरियर ऑप्शन ख़राब नहीं है।
आप जो भी करते हैं मन से करिए, आपको उसमें सफलता मिलेगी।
आइए अब आपको मिलवाते हैं उधम सिंह नगर हमारे एरिया के सबसे ज़्यादा senior accounting sir mister Miglani sir, जो कि Jaycees Public School में पिछले 27 सालों से पढ़ा रहे हैं, यानी कि हम सब में सबसे ज़्यादा टॉप मोस्ट सीनियर है, जिनसे हमें बहुत कुछ सीखने को मिला और I think आपको भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। चलिए इनसे थोड़ी बातें कर लेते हैं, इनका एक्सपीरियंस ले लेते हैं, ताकि आपके लिए भी, आपके फ्यूचर के लिए भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा। ठीक है, लगातार बने रहिएगा हमारे साथ। चलिए सर के साथ थोड़ी बात कर लेते हैं।
Thanks Nakul, बहुत अच्छा लगा आपने जो है इतनी सम्मान दिया मुझको, और मुझे बड़ा अच्छा लगा कि आज भी हमारे नए बच्चे और नए टीचर्स जो हैं हमारे को जो है सम्मान देते हैं सीनियरिटी को, और मुझे अच्छा लगा। और मैं यही कहना चाहूँगा कि आप जो है निरंतर बच्चों को मोटिवेट करते हैं, क्लासेस लेते हैं, बहुत अच्छा करते हैं, और बच्चे भी काफ़ी कुछ सीखते हैं और काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है।
ठीक है सर, मेरा क्वेश्चन है आपसे, मेरा एक क्वेश्चन है आपसे कि आप पिछले 40 सालों से लगातार इस प्रोफेशन में जुड़े हुए हैं और सबसे तो इंटरेस्टिंग बात यह है 27 सालों से आप एक ही स्कूल जैसी, जो कि उधम सिंह नगर का टॉप मोस्ट जो है स्कूल में गिना जाता है, तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा सर?
नहीं, काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा, बहुत अच्छा सीखने को मिला। स्टार्टिंग में मैं भी जो है बहुत कुछ सीखा, कैसे बच्चों से डील करना है, कैसे पढ़ाना है, ये सारी चीज़ें सीखी। फिर धीरे धीरे खुद एक्सपीरियंस हुआ और कैसे पढ़ाया जाता है और उस चीज़ को बेटर कैसे किया जा सकता है। हर साल कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलता हर साल।
Yes sir.
और मतलब एक मैं मानता हूँ कि ऐसा नहीं है कि आप टीचर बन गए तो आपकी लर्निंग स्टॉप हो गई, लर्निंग तो हमेशा चलती रहती है। और हम इस समय जो है अपने आप को टीचर ना मान के एजुकेटर मानते हैं।
Yes sir.
हम बच्चों को एजुकेट कर रहे हैं और ख़ुद भी लर्न कर रहे हैं, और बहुत कुछ बच्चों से भी कई बार नई नई चीज़ें सीखने को मिलती हैं।
Sir, as a accounting sir teacher, जो कमिंग ईयर के जो स्टूडेंट्स है जो कि बिना बोर्ड एग्जाम, क्लास 10 का बोर्ड एग्जाम देके हमारे सामने आए हुए हैं, उनकी प्रिपरेशन किस तरह से हम कराएं ताकि वो मैक्सिमम जो है मार्क्स ये करें, एक अच्छा स्कोर कर सके?
देखिए, बेसिकली जब 11th class होती है, मैं नॉर्मली जो हम देखते हैं, ऑब्जर्व करते हैं, बच्चे उस समय सीरियस नहीं होते हैं 10th के, जबकि उनको सबसे ज़्यादा सीरियस 11th class में, और वो बेसिक है, और वो बेसिक अगर क्लियर होगा, और वैसे भी जिस हिसाब से आगे आने वाला टाइम है और भी हम देख रहे हैं, हम ऑब्जर्व भी करते हैं, जब तक उनको कंसेप्चुअल क्लैरिटी नहीं होगी वो लोग कुछ भी आगे फ्यूचर में उस सब्जेक्ट से कुछ नहीं कर पाते हैं।
यस सर, 11th में ही होना चाहिए, बेसिक होता है इसमें। यस सर,
इसीलिए ये सारी प्रॉब्लम्स आती हैं। तो सबसे बढ़िया यही है कि एक साथ इकट्ठा पढ़ने से अच्छा, और accountancy ऐसा सब्जेक्ट ही नहीं है कि उसको एक साथ एक ही दिन में पढ़ा जाए। और सब्जेक्ट थ्योरेटिकल सब्जेक्ट्स हो सकते हैं, मैं कह सकता हूँ, लेकिन accountancy जैसे सब्जेक्ट्स के लिए आपको एक रेगुलर कंटिन्यूसली स्टडी चाहिए ही चाहिए, रेगुलरिटी उसमें बहुत ज़रूरी है, कंसिस्टेंसी बहुत ज़रूरी है।
लगातार प्रैक्टिस की जरूरत है। Yes sir.
मतलब हम अगर एक अच्छा अकाउंट का स्टूडेंट वही बन सकता है जो थोड़ा सा नंबर से प्यार करता हो, डिजिट से उसे अच्छी लगती हो, मैथ्स थोड़ी अच्छी हो उसकी, और कॉन्सेप्ट को 11th में बहुत अच्छे से क्लियर कर ले, जो उसके टीचर उसको सिखा रहे हैं रेगुलर वो वे में उसको सीख ले, तो उसको जो है, और प्रैक्टिस, यस प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। और उसके लिए अगर वो डेली 2 आवर्स स्टार्टिंग से ही देता है तो कभी भी, और बल्कि एग्ज़ाम के पहले तो पढ़े ही ना, फिर वो रिलैक्स हो जाए तो ज़्यादा अच्छा।
Sir, as a commerce teacher, as a commerce HOD है आप अपने स्कूल के और इतना ज़्यादा एक्सपीरियंस है, तो आप प्लीज़ मेरे स्टूडेंट्स को जो भी जुड़े हुए हैं सब्सक्राइबर्स या जो वीडियो को देख रहे हैं उनको प्लीज़ ये बताइए कि कॉमर्स में कौन कौन से बेस्ट कैरियर ऑप्शन हो सकते हैं उनके लिए।
देखिए, आज की डेट में टॉप पोस्ट अगर 5 कैरियर्स के बारे में बात की जाए तो मैं नंबर 5 पे चार्टर्ड accountancy को रखूँगा, Number 4 पे जो है मैं MBA students को रखूँगा, नंबर 3 पे professional courses, legal adviser, company secretary, ICWA को रखूँगा, और नंबर 2 पे जो है मैं इन्वेस्टमेंट बैंकर्स को रखूँगा, और नंबर 1 पे मैं रखूँगा आज की डेट में entrepreneurship, leadership, जिसको आप जो है आप खुद अपना जॉब क्रिएट करिए, औरों को आगे लाइए, औरों को आगे बढ़ाइए।
Yes sir. Yes sir, entrepreneurship must.
आज की डेट में फंड्स की कमी नहीं है, फंड्स कैसे अरेंज होते हैं, ownership fund, borrow fund, government बहुत सारी सब्सिडीज दे रही है एंटरप्रेन्योरशिप के लिए, बहुत सारी फैसिलिटीज़ हैं, वो भी आप उसे कर सकते हैं। तो ये 5 टॉप मोस्ट करियर है जो फाइनेंस से रिलेटेड, अकाउंट से रिलेटेड आपके आगे टॉप मोस्ट करियर है।
सर थोड़ी सी एक बात और जानना चाहता हूँ, आजकल के स्टूडेंट जब पढ़ाई करते हैं उनका एक ही सपना होता है कि हम नौकरी करें जॉब के लिए, जॉब ओरिएंटेड, जबकि कॉमर्स इसलिए डेवलप किया गया है कि जॉब ओरिएंटेड ना हो, वो जॉब क्रिएट करे।
इसीलिए मैंने नंबर 1 पे जो है उसी को रखा है, एंटरप्रेन्योरशिप को। लेकिन ये बात ठीक है, एकदम से आप नंबर 1 जो आपको मैंने बताया एंटरप्रेन्योरशिप, लीडरशिप, उसके लिए आपको थोड़ा सा हो सकता है स्टार्टिंग में एक्सपीरियंस लेना हो, आप जॉब कर सकते हैं इन्वेस्टमेंट बैंकर या जो भी है। अल्टीमेटली अपना एंटरप्रेन्योरशिप होना, अपना एक प्रोफेशनल, अपना इंडिविजुअल वर्क करना बहुत ज़रूरी है, और वो आपकी प्रोफेशनल ग्रोथ के साथ साथ ही होगा। तो ऐसा नहीं है कि एकदम से कोई एंटरप्रेन्योर बन जाए, एक्सपीरियंस गेन करने के लिए हो सकता है उसे स्टार्टिंग में जॉब करना पड़े, अच्छी बात है, तभी तो वो एक्सपीरियंस लेगा, बिल्कुल ज़रूरी है।
यस यस सर, एक्सपीरियंस लेगा सर।
बल्कि हर फील्ड की नॉलेज होगी उसको, उसको खुद जॉब करेगा तो प्रॉब्लम्स जो आती है वो नॉलेज होगी, तो वो तो है ही।
ठीक है सर, इसमें कुछ मैं ऐड करना चाहूँगा। एक करंट जो पॉलिसी है जिस हिसाब से हम स्कूल में पढ़ा रहे हैं, चाहे cbse school हो, चाहे यूके बोर्ड हो, चाहे यूपी बोर्ड हो, हमने ये देखा कि क्लास 11th 12th में जो कॉमर्स पढ़ा रहे हैं प्योर थ्योरेटिकल होता है। इसका मतलब यह है कि हम अकाउंट पढ़ तो रहे हैं, लेकिन वही स्टूडेंट को अगर कंपनी के अकाउंट तुरंत बनाने को दिया जाए वो नहीं बना पाता है। एक तरीके की कमी कह सकते हैं हम हमारी पॉलिसी में।
उसके लिए हाँ बिल्कुल बिल्कुल, नहीं, हमारी पॉलिसी में कमी, कुछ हम लोगों की भी कमी रहती है टीचिंग में भी। हम लोगों को बच्चों को प्रैक्टिकल नॉलेज खूब देनी चाहिए। हम उन्हें बैंक्स ले जाएं, हम उन्हें प्रैक्टिकली अकाउंट्स कंप्यूटर में सिखाएं, हम एक इंडिविजुअल उनको ट्रेनिंग के लिए करें हम उनको, कोई भी सॉफ्टवेयर, अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर पे काम करना, रियलिटी में मैं बताऊं cbse के सिलेबस में भी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर 11th में अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर पे काम करना आना चाहिए।
Yes sir. है,
वो कोई भी हो सकता है अकाउंटिंग, जरूरी टैली पे किसी भी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर पे काम करना आना चाहिए।
हाँ आना चाहिए, लेकिन
उनको बिल्स बनाने आने चाहिए, उनको वाउचर, जबकि हमारे यहाँ कोई भी टीचर इस पर काम नहीं करते।
नहीं करता सर। यही मैं प्रैक्टिकली कोई काम नहीं होता है।
वाउचर्स पे, बिल्स पे बच्चों को जो प्रोजेक्ट दिए जाएँ वो प्रैक्टिकल के दिए जाएँ, वो उनको वाउचर्स क्रिएट करने के दिए जाएँ। सबसे मेन चीज़ जो अकाउंट का सबसे फर्स्ट है अकाउंटिंग वाउचर, जिससे ट्रांजेक्शन की पहचान होती है, वही बच्चे वर्क नहीं कर पाते हैं। अगर वो हो जाएगी तो प्रैक्टिकल नॉलेज यही है, वाउचर्स से पहचान करना, बस एंट्री तो वही करना है, डेबिट क्रेडिट वही करना है, बस उनको प्रैक्टिकल नॉलेज जो होनी चाहिए वो वाउचर्स की होनी चाहिए, और वो अकाउंटिंग वाउचर डेवलप करने के लिए टीचर्स को उनको ट्रेन करना चाहिए।
Yes sir, यस सर, बिल्कुल सर। Thank you sir, आपने अपना ग्रेट टाइम हमारे साथ दिया, अपने बच्चों को दिया, हमारे सब्सक्राइब कर दिया, और आशा करता हूँ कि इसी तरह आपकी जो एक्सपीरियंस है बच्चों भी सीखेंगे।
Thank you, thank you dear. बिल्कुल बिल्कुल, मुझे अच्छा लगेगा कभी भी किसी टाइम आप मुझसे कांटेक्ट करें, मैं आपके यूट्यूब चैनल से अक्सर आता रहूँगा अगर आप मुझे बुलाएंगे।
बिल्कुल sir, thank you sir, thank. चलिए अब हम मिलते हैं मिसेस तनु मित्तल जी से। और ये जो है RAN, आपने सुना ही होगा स्कूल Rudrapur का, US Nagar में एक फेमस स्कूल है, और वहाँ पर ये लगभग लगभग 7 ईयर्स से टीचिंग कर रही है, pgt accountancy है। आज इनके एक्सपीरियंस शेयर करने वाले हैं हम। ये भी हमारे साथ जो है एवोल्यूशन वर्क में है, हमारे ग्रुप में है, और ये क्या है जितना इनका एक्सपीरियंस है उतनी ईयर से तो मैं टीचिंग भी नहीं कर रहा हूँ, तो इसलिए इनका एक्सपीरियंस मेरे लिए भी बहुत ही ज़्यादा जो है मोटिवेशनल होने वाला है, क्योंकि इनसे हमने बहुत कुछ सीखा पिछले 10 दिनों में। तो मैं चाहता हूँ कि मैम अपने एक्सपीरियंस आप लोगों से शेयर करें, ताकि आपका जो फ्यूचर है उस फ्यूचर में इनका एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा काम आए। मैम thank you for आपने आपका बहुत ही ग्रेट टाइम हमारे साथ दिया है, ठीक है ना, ताकि आपका एक्सपीरियंस हमारे बच्चों को भी जो है फ़ायदा करे। तो मैं चाहता हूँ मैम अपना एक्सपीरियंस शेयर कीजिए please ma'am.
Thank you, Nakul sir, for giving me this opportunity of sharing my views about the evaluation, what I have done. And thank you very much. Students, very good evening to everyone. As far as my experience, I just experienced that the students has to most focus on journal entries, right? As per the coming years, the journal entries are more coming and students are always focusing in making the ledger. So students, if journal entries, they can know how to make the journal entries, it will be easy for them to do the accounts, right? So that means, first of all, my suggestion, just focus more and more on the journal entries in every chapter. If you are making the journal entry, then it would be easier to make the ledgers of respective the entries.
Ma'am मेरा एक सिंपल सा एक क्वेश्चन है आपसे। अभी का जो बैच है, कमिंग बैच 2022-23, एक ऐसा बैच है जिन्होंने क्लास 10 का बोर्ड एग्जाम अटेम्प्ट ही नहीं किया है, यूं कहें कि वो फ्री में पास होके आज क्लास 12 के बोर्ड एग्जाम प्रिपरेशन करने के लिए बैठे हुए हैं। आपको लगता है as a PGT accountancy पढ़ाने के लिए हमारे आपके सामने क्या प्रॉब्लम आ रही है? क्योंकि क्लास 11 में भी 50% स्टूडेंट ने क्लास अटेंड किया है, नहीं किया है। ऑनलाइन क्लासेस में तो ओनली 10 या 20% का अटेंडेंस रहा है। तो आपके लिए क्या प्रॉब्लम्स है और ये आपके व्यू में उनको किस तरह से तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि वो पहली बार बोर्ड एग्जाम बैठेंगे, वो भी डायरेक्ट क्लास 12 के।
The main thing is that they didn't know class 11, and 11th is a focus base, means a concept learning class, and concepts, to learn the concepts, what is debit and credit, that is more important for a student.
Yes ma'am.
Rather than reaching straight to the class 11, they have to more focus on class 11th concepts.
मेरा एक क्वेश्चन और है आपसे कि आप सिंपली कुछ बच्चे इसलिए कॉमर्स स्टूडेंट चूज कर लेते हैं क्योंकि उनको साइंस में नहीं जाना है, तो क्योंकि उनको कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है तो वो कॉमर्स में ज्वाइन कर लेते हैं। But as a PGT accountancy, as a PGT HOD commerce of the school, आपको क्या लगता है कि अकाउंट पढ़ने के बाद, कॉमर्स बनाने के बाद बेस्ट कैरियर ऑप्शन क्या रहता है? क्योंकि बच्चे सोच नहीं पाते कि 12th के बाद आफ्टर 12th हम क्या करें। आपके पॉइंट ऑफ व्यू कौन कौन सा बेस्ट कैरियर ऑप्शन के सामने हो सकते हैं?
देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं हमेशा ये कहूँगी, by having an commerce stream आपके लिए सारी फील्ड्स खुले होते हैं। In fact when I am talking about science streams, after doing the BTech, science are also moving to MBAs, right? सबसे पहले साइंस के स्टूडेंट्स फिर MBA में कूद जाते हैं, and they find tough for them, it's very tough for them to know after reading the science to have a commerce stream, commerce subjects. And for a commerce students it's not easy to crack MBA, because every company, when I'm talking about going to the career, every company wants a perfect MBA. Whatever the basic concepts related to finance, that can be done by a commerce student. So by taking a commerce stream, there are vast scope. You can do CA, you cannot only do the CA, CA, CS, banking sector. In every company, when I'm talking about Google, they also hire the business analyst. So for every company, they are demanding of the commerce student. So that is very important.
Ma'am, and last question to you, हमारे इस करंट ईयर के सिलेबस में cbse ने सबसे इंपॉर्टेंट जो चैप्टर्स थे और यूं कहे सबसे simple chapters NPO, comparative and common size, ये 3 चैप्टर हटा दिए। That means 14 marks delete हो गए, जिससे सबसे ज़्यादा मैक्सिमम एक्वायरिंग मार्क्स एक्वायरिंग subject था। आपके हिसाब से अब बच्चों पर उसका क्या इफेक्ट है? ये बच्चे किस चैप्टर में ज़्यादा फोकस करें क्योंकि मैक्सिमम जो है मार्क्स एक्वायर कर सके वो?
Last year the shares will come on the term 2, term 1, right?
Yes.
तो shares का जो वेटेज था वो अपने आप कम हो गया था, but this year they have to more focus on the shares chapter, issue of shares and debentures, that is very very important for the CA concepts also.
C concepts.
So issues of shares and issue of debentures, and when I'm talking about analysis of financial statements, the ratio and cash flow statement, according to me, that is very important and they prove very helpful in the upcoming career. So they play very important role.
And what about partnership chapters?
Partnership chapters में कोई मुझे लगता है कि कोई चेंज नहीं आया है, वो वेटेज वही का वही रहता है।
हाँ,
So partnership is always very important, but according to me the company concept is very important because child is always going for the companies, so they have to know what is the company status.
yes ma'am, और company accounts. Okay, thank you ma'am अपना ग्रेट टाइम हमारे साथ स्पेंड करने के लिए, और मुझे लगता है आपका एक्सपीरियंस बच्चों के बहुत काम आएगा।
Yes, thank you, thank you,
Thank you ma'am.
thank you sir, thank you students, and all the very best.
तो इतने सारे एक्सपीरियंस टीचर को सुनने के बाद आपने क्या सीखा, तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरे ख्याल से आपको कुछ ना कुछ ज़रूर नया मिला होगा। इन्होंने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया इतने सारे टीचर, मुझे भी कुछ सीखने को मिला, जाहिर सी बात है मुझे सीखने को मिला है तो आपको भी बहुत कुछ सीखने को मिला होगा, ठीक है ना। आपके कुछ डाउट है फ्यूचर को लेके, पढ़ाई को लेके, चैप्टर्स को लेके, accountancy सब्जेक्ट को लेके, तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए, ठीक है ना। Thank you everyone.